है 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 लो फ्रेंड्स मैं मैं मिस्स अबठाकूर प्रॉम मंधन इंदोर स्पीश थेरपी सेंटर बहुत सारे लोगों को इस पीछ में प्रॉब्लम आ रहा है वोईस थेरपी मिस आर्टिकुलेशन स्ट्रैम रिंग बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं और मैंने के बारे में आज मेरा फर्स्ट वीडियो जो आ रहा है उसमें मैं आपको केवल एक्सरसाइस बताऊंगी जिससे आप अपने हकलाना तुकलाना वाली जो है प्रॉब्लम को यदि आप कुछ एक्सरसाइस करेंगे तो शायद कुछ हद तक ठीक हो जाएगी ठीक है यह एक्सर सबसे पहले अपनी नाक से लंबी लंबी सांस लेंगे और छोड़ेंगे जब भी आप कोई बात करते हैं यदि हकलाने वाली प्रॉब्लम है तो आप लंबी सांस लेंगे और कोई भी शब्द को फिर बोलेंगे तो उससे आपको काफी फायदा होगा तो आप पहले मैं आपको करके बताते हूं कि दूसरी एक्सरसाइस है टंग की जीबान की जीबान को आप बाहर निकालेंगे मुझ से और आपके होटों के चारों तरफ गुमाएंगे जीबान को कि थर्ड एक्सरसाइस है आपकी जीबान को आपके गाल के पे रखेंगे और उसको अंगुठे से प्रेस करेंगे या दबाएंगे आप अपने पर एक्सरसाइस है आप हाँ आ ऐसे करके वर्स निकालने के खोशिश करेंगे जैसे लॉयन के आवाज शेर की आवज फिफ्ट एक्सरसाइस है जिबान को आगे बाएंगे पीछे के और ले जाना है झाला यह एपक्ट हर जगह पीछे अपने उपर तालू पे उसको टच करना है जिबान को जहां तक हो सके आप जिबान को पीछे फोल्ड करके या मोड के जिबान को पीछे के ओर ले जाए आज के लिए इतना ही अगले कुछ वापस यदि आप चाहते हैं कि आप कुछ और एक्सरसाइस मैं आपको बताओं तो प्लीज मुझे कमेंट कीजिएगा और मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिएगा मैं जल्दे ही हाजी रोंगे आपके पास बाइबाइबाइबाइबा रहरर है और मीष आपको बताओं को कीजिए एक रचान के यईगी हाजी हाज कीजिएबाइबाइबाइबाव बताद ही हाजी रहर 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 सोजदीग गया व по οंग यजवार spo mult